Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ लेकर आई हूँ चिकन की एक बहुत ज़्यादा डिलीशियस रेसिपी, जो कि है CHICKEN CHANGEZI। CHICKEN CHANGEZI सुनने में ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होगा बनाना, लेकिन आप मेरी रेसिपी से बनाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा इजी पड़ेगा। तो आइए हम अपना बनाना स्टार्ट करते हैं। CHICKEN CHANGEZI बनाने के लिए ये मैंने लिया है यहाँ पर 900 ग्राम चिकन, उसको मैंने वॉश कर लिया था, दो नींबू, एक कप दही और एक चम्मच red chilli paste. Red chilli paste में मैंने यहाँ पर चार खड़ी लाल मिर्च ली थी, तीन से चार कलियाँ मैंने लहसुन की ली थी और थोड़ा सा अदरक, और उसमें मैंने एक टुकड़ा टमाटर का डाल के उसका मैंने फ़ाइन पेस्ट बना लिया था। इसके बाद यहाँ पर हमें चाहिए दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भर के और एक चम्मच नमक। चलिए हम इसको अब मैरिनेट करते हैं। मैरिनेशन में हम डालेंगे सबसे पहले दही, जो कि एक कप है। उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर नींबू और दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और अपना ये रेड चिली पेस्ट और नमक। अब हम इसको मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसको आधे घंटे के करीब मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। अगर आपके पीसेस बड़े हैं तो आप उसमें कट लगा सकते हैं, जैसे लेग पीस के पीस में। तो इसको हम इतने मैरिनेट करते हैं, इतने हम अपनी ग्रेवी रेडी कर लेते हैं। तो CHICKEN CHANGEZI की ग्रेवी बनाने के लिए हमें चाहिए एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक कप दूध, कुछ मसाले, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर और नमक। ये सब चीज़ें हमने एक एक चम्मच ली हैं। धनिया थोड़ा सा मैंने डेढ़ चम्मच लिया है, बाकी सब चीज़ें एक एक चम्मच है। उसके बाद हमें चाहिए यहाँ पर चार पीसे हुए टमाटर, जो कि मेरे पास बहुत छोटे छोटे टमाटर थे। अगर आपके टमाटर बड़े हैं तो आपको यहाँ पर दो टमाटर बहुत हैं, तो आप दो बड़े टमाटर को पीस लीजिएगा, फ्रेश टमाटर। उसके बाद यहाँ मैंने ली है दो प्याज बारीक चॉप्ड हुई और बारह मैंने बादाम लिए हैं यहाँ पर, और चार चम्मच मैंने क्रीम ली है, अमूल की फ्रेश क्रीम, और एक चम्मच रेड चिली पेस्ट। तो चलिए हम इसकी ग्रेवी बनाते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर एक पैन, उसमें हमने लिया है दो बड़े चम्मच ऑयल, हमने उसको गर्म कर लिया है। अब इसके अंदर जो हमारी प्याज हमने काटी थी और बादाम, उनको हम फ्राई कर लेंगे ऑयल में। हम इनको जब तक ये सुनहरी नहीं हो जाती है तब तक हम इनको फ्राई करते रहेंगे। लाइट गोल्डन कलर हमें हमें इनका करना है। आप इसको चलाते रहिएगा वरना प्याज जो है वो एकदम डार्क होनी स्टार्ट हो जाती हैं। ये देखिए हमारी प्याज लगभग हो गई है, तो इनको हम एक बोल में निकाल लेंगे और इसका हम पेस्ट बना लेंगे। अब इसी ऑयल के अंदर हमें आ, क्या करना है, ये प्याज तो हमने निकाल ली थी, अब इस ऑयल में हमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है अपना एक चम्मच, और उसको हमें हल्का सा भून लेना है जब तक उसका कलर थोड़ा सा चेंज नहीं हो जाता, लाइट गोल्डन कलर नहीं हो जाता है। इसको हम इतने भूनते रहेंगे।
और जब देखिए इसका कलर थोड़ा चेंज होना स्टार्ट हो गया, अब हम इसमें अपनी टमाटो प्योरी डाल देंगे। प्योरी डालने के बाद हम इसमें ये जो हमारे मसाले हैं, ये भी डाल देंगे। और अगर आपके थोड़े लेफ़्ट ओवर रह जाएँ तो आप थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें डाल दीजिएगा। रेड चिली पेस्ट डाल देंगे और इसको अब हम मिक्स कर लेंगे। हम इसको तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि हमारे टमाटर का जो पानी है वो सूख नहीं जाता और ऑयल हमारा सरफेस पे नहीं आ जाता है। तब तक हम इसको भूनेंगे। आप इसको हाई फ्लेम पे ही भूनिएगा, थोड़ा जल्दी हो जाएगा। इसको मिक्स देते रहेंगे बीच बीच में। ये देखिए हमारा ऑयल ऊपर आ चुका है और ग्रेवी भी हमारी बनकर रेडी है। अब इस स्टेज पे हमने जो बादाम और प्याज का पेस्ट बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे और उसको फिर से एक मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद फिर से वही प्रोसीजर पाँच से दस मिनट के लिए आप इसको स्लो फ्लेम पर भूनेंगे मसाले के साथ। फिर हम इसमें अपना दूध डाल देंगे। मैंने यहाँ पर एक कप दूध लिया है छोटा, जिसमें हम चाय पीते हैं वो वाला कप। फिर हम इसको अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए मैंने इसको 10 से 15 मिनट तक हल्की आंच पर भूना है और ये ऑलमोस्ट मेरा रेडी हो गया है। ये कितना अच्छा कलर आ रहा है इसका। अब इसके बाद हम इसको रख देंगे साइड में। फिर जो ये हमारा मैरिनेटेड चिकन था, इसको हमें क्या करना है, हम एक दूसरा पैन लेंगे, उसमें हम बटर डालेंगे, एक क्यूब बटर का। और अपना ये सारा जो हमारा चिकन है, इसको हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। और इसको हमें बिल्कुल ड्राई कर लेना है। पहले हम इसको पंद्रह मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर ढककर छोड़ देंगे। और उसके बाद पंद्रह मिनट के बाद अगर फिर भी आपको ये लगता है कि इसका पानी बहुत ज़्यादा, क्योंकि इसमें ज़्यादा हमने कुछ नहीं डाला है, सिर्फ इसमें दही है, तो ये जल्दी ड्राई हो जाएगा। फिर हमें हाई फ्लेम पर इसको बिल्कुल ड्राई कर लेना है। ये देखिए हमारा चिकन बिल्कुल ड्राई हो चुका है। फिर जो हमने ग्रेवी साइड में रखी थी, हम उसमें अपना चिकन डाल देंगे और स्लो फ्लेम पर फिर हम इसको मिक्स दे देंगे और हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे और फिर से इसको एक मिक्स दे देंगे और पाँच से दस मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही चिकन के साथ, ताकि चिकन में इसका फ्लेवर आ जाए ग्रेवी का, हम इसको अच्छे से पकाएंगे। अब इस स्टेज पे हमारी जो ये क्रीम थी, चार चम्मच हम इसमें डाल देंगे और फिर से हम इसको मिक्स कर लेंगे। क्रीम डालने के बाद हम इसको सिर्फ पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, ज़्यादा नहीं।
और पाँच मिनट में ही इसका कलर आना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए, ये हमारा चिकन चंगेज़ी बिल्कुल एकदम बनकर रेडी है। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है। ये आपको बिल्कुल Jama masjid स्टाइल लगेगा। और लास्ट में हमें हरा धनिया और ये मैंने पूरी हरी मिर्च ली है, मैंने इसको कट नहीं किया है। आप पूरी इसमें हरी मिर्च डालेंगे और हरे धनिए से ये बहुत टेस्टी लगेगा। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, कितना टेस्टी लग रहा है। आपको बिल्कुल Jama masjid वाला टेस्ट आएगा। अगर आपने वहाँ पर खाया होगा changezi चिकन, आपको सेम वही टेस्ट आएगा। ये हमने डिश आउट कर लिया है। आप इसको नान के साथ खाइए या फिर रोटी के साथ खाइए, ये बहुत टेम्पटिंग लगेगा। एक बार आप मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप वीडियो देखते हैं लेकिन आप लाइक नहीं करते, प्लीज़ लाइक कीजिएगा। Thanks for watching.